Hello guys, welcome back to my new video. तो गाइस आज आपके सामने खड़ी है एक टाटा की स्कूल वैन, इसका नाम है tata winger, जो कि 18 प्लस डी की कैपेसिटी के साथ में आती है और इसका व्हील बेस है बत्तीस सौ एम एम का। तो दोस्तों आज की इस video में इस गाड़ी का फुल डिटेल review करेंगे, जानेंगे 2024 में आपको कितने फीचर्स मिल जाते हैं, कितने आपको सेफ्टी मिलने वाले हैं, वह तमाम सारी जानकारी देने वाले हैं इसी video में। तो video को पूरा देखना और दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार पधारे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे घंटे को प्रेस करें ताकि आपको ऐसे ही वीडियो हमेशा देखने को मिलते रहें। तो दोस्तों चलिए बिना किसी देरी के video की शुरुआत करते हैं। तो गाइस ये चेक करो इसका फ्रंट लुक, काफी बढ़िया गाड़ी का लुक है और साथ ही ड्राइवर की विजिबिलिटी काफी बढ़िया रहे उसके लिए यहाँ पर आपको काफी बड़ी विंडशील्ड मिल जाती है और साथ ही इसको क्लीन करने के लिए यहाँ पर आपको डबल वाइपर मिल जाते हैं डबल वॉशर जेट के साथ में। और साथ ही गाड़ी की टॉप स्पीड रहने वाली है साठ किलोमीटर प्रति घंटे की, क्योंकि एक स्कूल वैन है तो यहाँ पर सेफ्टी बहुत ही जरूरी होती है। और गाड़ी का इंजन आगे की तरफ आता है तो यहाँ पर आपको छोटा सा बोनट मिल जाता है कुछ इस टाइप से, जिससे गाड़ी की सेफ्टी काफ़ी बढ़िया हो जाती है और साथ ही इसका रख रखाव काफ़ी बढ़िया रहता है आगे इंजन होने से। और साथ ही बात करते हैं गाड़ी के इंजन की, तो यहाँ पर आपको 2.2 लीटर का डीजल इंजन मिल जाता है जो कि 100 एचपी की पावर जनरेट करता है और करीब 200 एनएम का टॉर्क निकालता है। और गाइस गाड़ी का लुक और भी ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है इसके क्रोम वर्क से। यहाँ पर आपको मिलता है काफ़ी शानदार गाड़ी में क्रोम और सेंटर में दिया हुआ है टाटा का लोगो ब्लैक पियानो फिनिश के साथ में। और खास बात यह है कि यहाँ पर आपको मिलते हैं डीआरएल जो कि इंडिकेटर का भी काम करते हैं और नीचे आपको मिलता है हेलोजन में हेडलाइट सेटअप। और कुछ इस टाइप से आपको मिलता है गाड़ी का फ्रंट लुक ओवरऑल। कैसा लगा आपको कमेंट करके जरूर बताना। और यहाँ पर आप फॉग लैंप वगैरह लगा सकते हो। बाकी दोस्तों साइड प्रोफाइल की बात करें तो कुछ इस टाइप से नजर आते हैं गाड़ी साइड से। बात करते हैं गाड़ी के डायमेंशन की, तो दोस्तों गाड़ी की ओवरऑल लेंथ है चार हज़ार नौ सौ चालीस एम एम, गाड़ी की विड्थ है उन्नीस सौ पचास एम एम और इसका ग्राउंड क्लियरेंस है एक सौ पिचासी एम एम का, जिससे आप उबड़ खाबड़ रास्तों पर आराम से गाड़ी को चला सकते हो। गाड़ी का व्हील बेस है बत्तीस सौ एम एम का, मतलब अगले टायर से पिछले टायर की दूरी। और यहाँ आपको मिल जाता है एक छोटा सा इंडिकेटर और ऊपर आपको मिलती है ये पट्टी जो आगे से लेकर पीछे तक जाती है। कुछ इस टाइप से यहाँ पर आपको आउटसाइड मिरर मिल जाते हैं जो कि फोल्ड एंड अनफोल्ड हो जाते हैं। और ऐसा कुछ यहाँ पर आपको डोर हैंडल मिलते हैं, यहाँ से आप इसको लॉक अनलॉक कर सकते हो। और मारुति की इको में आते हैं वैसे यहाँ पर आपको स्लाइडिंग डोर मिल जाते हैं और यहाँ से कर सकते हो इसको आप अनलॉक और लॉक। और कुछ इस प्रकार से आप इसको स्लाइड कर सकते हो और जैसे आप इसको स्लाइड करते हो तो ये रुक कर ऑटोमेटिक लॉक हो जाता है। और यहाँ से आप डलवा सकते हो डीजल। डीजल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो 60 लीटर की कैपेसिटी है और नीचे आपको मिलता है इसका यूरिया टैंक, क्योंकि गाड़ी डीजल है। और छोटे बच्चों को गाड़ी के अंदर जाने में आसानी हो उसके लिए यहाँ पर आपको मिलता है फुट स्टेप काफी बड़ी साइज में। और दोस्तों बात करते हैं गाड़ी के टायर की साइज की, तो यहाँ पर आपको एक सौ पचानवे आर पंद्रह पंद्रह इंच के आपको ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं, रेडियल टायर है ये। और साथ ही आगे की तरफ आपको ब्रेक मिलते हैं डिस्क और पीछे आपको मिलते हैं ड्रम। और साथ ही बात करते हैं फ्रंट के सस्पेंशन की, तो यहाँ पर आपको मिलते हैं MacPherson type coil spring suspension और साथ ही आपको मिलते हैं एंटी रोल बार सिस्टम, जिससे गाड़ी की स्टेबिलिटी काफ़ी बढ़िया रहती है। और इसके बॉडी और इसके चेचिस की बात करें तो गाड़ी पूरी मोनोकोक चेचिस के साथ में बनी हुई है, जिससे गाड़ी की मजबूती काफ़ी बढ़िया रहती है। और साथ ही ये गाड़ी फ्रंट व्हील ड्राइव है, मतलब पीछे के एक्सल काम नहीं करते हैं, फ्रंट के एक्सल काम करते हैं। यहाँ पर केवल डमी एक्सल मिलता है पीछे, और पीछे ड्रम ब्रेक है और पीछे आपको सस्पेंशन मिलता है पैराबोलिक लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन, जिससे गाड़ी की स्टेबिलिटी काफ़ी बढ़िया रहती है और कंफर्ट काफ़ी बढ़िया रहता है। और दोस्तों ये चेक कर सकते हो गाड़ी का पीछे का लुक, यहाँ पर आपको मिलती है टाटा की बेजिंग और इस साइड देखें तो यहाँ देखने को मिलती है विंगर की बेजिंग। और नीचे की तरफ देखें तो यहाँ पर आपको डबल रिवर्स पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं और फुली एलईडी यहाँ पर आपको टेल लैम्प मिल जाते हैं, जो कि दिखने में काफ़ी शानदार लगते हैं। और अब खोलते हैं गाड़ी के टेल गेट को, यहाँ पर देखते हैं क्या क्या मिलता है। जो जैसे हम डोर को ओपन करते हैं तो कुछ इस टाइप से पूरा खुल जाता है और यहाँ हमको देखने को मिलते हैं काफ़ी शानदार ये सिस्टम जो कि काम करता है आग बुझाने का। यहाँ पर पूरा सिस्टम लगा हुआ है जो कि आग को कंट्रोल करता है। पहले ये लाल टैंक आता था जो कि पानी स्प्रे करता था केवल इंजन में, लेकिन अब यहाँ पर पूरी गाड़ी में आग बुझाने का काम करेगा, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी शानदार काफ़ी बड़ी साइज में ये टैंक लगा हुआ है। ये पानी का टैंक है जो कि पूरी गाड़ी में पानी का छिड़काव करेगा और आग बिल्कुल कंट्रोल हो जाएगी। यहाँ पर आप चेक कर सकते हो इसका चेक और स्पेयर भी लगा हुआ है। बाकी दोस्तों टाटा मोटर्स ने ये जो काम किया है बहुत ही लाजवाब है, काफ़ी यूज़फुल है और काफ़ी बढ़िया फीचर है, क्योंकि सेफ्टी बहुत ही ज़रूरी है, सेफ्टी फर्स्ट होती है खासकर स्कूल बसों में। और ये है गाड़ी के रूफ, यहाँ पर आप चेक कर सकते हो कई सारे बजर लगे हुए हैं, कई सारे नोजल लगे हुए हैं जिनसे पानी का छिड़काव होगा और गाड़ी की पूरी आग को कंट्रोल कर लेगा। और गाइस ये है गाड़ी का पूरा डोर पैनल, यहाँ पर आपको मिलता है काफ़ी बड़ी साइज में बोतल होल्डर और काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर आपको स्पेस मिल जाता है और ये सेम ही डोर आपको उस साइड भी मिल जाता है। और यह है गाड़ी की चाबियाँ, दो मेन स्विच के लिए हैं और दो यूरिया टैंक के लिए हैं। और ये है ड्राइवर की सीट, काफ़ी कंफर्टेबल सीट है, इसको आप आगे पीछे कर सकते हो, ऊपर नीचे कर सकते हो और रिक्लाइन भी कर सकते हो। और ये जो लाल कलर में है इनको हैमर बोला जाता है और इनका काम है ग्लास को तोड़ना। इमरजेंसी में कोई भी दिक्कत आ जाए तो यहाँ पर आप ग्लास को तोड़ सकते हो, जैसे कि लिखा हुआ है इमरजेंसी एग्जिट। और कुछ इस टाइप से है गाड़ी का स्टीयरिंग व्हील, काफ़ी शानदार फोर स्कोप के साथ में, बीच में आपको टाटा का लोगो मिल जाता है और ये पावर स्टीयरिंग है। और साथ ही यहाँ पर आपको मिलते हैं सारे लाइट्स के कंट्रोल और उस साइड आपको मिलते हैं सारे वाइपर के कंट्रोल। और analogue plus digital instrument cluster मिल जाता है, जिसमें आपको बड़ी सी एमआईडी स्क्रीन मिलती है बीच में और इसमें आपको गियर शिफ्ट एडवाइजर जैसे फीचर भी मिल जाते हैं। बाकी DF level, fuel gauge, RPM meter, speedometer, वह गाड़ी से जुड़ी ए टू जेड इन्फॉर्मेशन आपको इसमें मिलती रहेगी। और यहाँ मिलता है आपको रियर जनरेशन के लिए बटन, यहाँ पर आप खाली स्विच लगा सकते हो कुछ भी। फुली इलेक्ट्रॉनिक यहाँ पर आपको एक्सीलेटर मिलता है, brake, single plate drive function वाला क्लच, और वहाँ देखने को मिलता है फायर एक्सटिंग्विशर। और जैसे आप गाड़ी के अंदर आओगे तो कुछ इस प्रकार आपको गाड़ी का इंटीरियर देखने को मिलता है। यहाँ पर आपको लाइट का बटन मिल जाता है, यहाँ पर आपको बैटरी कट ऑफ स्विच मिल जाता है, हैजर्ड लाइट का स्विच, लाइट के कंट्रोल, यहाँ दिया हुआ है इको स्विच। इसकी सहायता से आप गाड़ी में ज़्यादा माइलेज ले सकते हो अगर आपकी गाड़ी खाली है तो। यहाँ पर आपको पाँच वोल्ट का चार्जिंग पॉइंट मिल जाता है ड्यूअल। बाई चांस आग वगैरह लग जाए ये सेंस करते हैं पूरे सिस्टम को और ये ऑपरेट करते हैं। पीछे जितने भी फुहारे वगैरह लगे हुए हैं पानी के, सिंगल सनवाइजर मिल जाता है काफ़ी बड़ी साइज में। यहाँ देखने को मिलती है फुली एलईडी रूफ लाइट।
और यहाँ पर आपको मिलते हैं ये बजर जो कि इमरजेंसी में बजते हैं। और ऐसे कुछ यहाँ पर आपको ड्राइवर के साइड में सीट मिलती है, इस पर दो बंदे आराम से बैठ सकते हैं, मतलब दो बच्चे आराम से बैठ सकते हैं। और छोटा मोटा यहाँ पर आपको एसेसरीज देखने को मिलता है टाटा का। और बात करते हैं गाड़ी के गियर बॉक्स की, तो दोस्तों यहाँ पर आपको पांच फॉरवर्ड एक रिवर्स के साथ में पूरा गियर बॉक्स मिलता है। और रिवर्स के लिए यहाँ पर आपको ये लीवर मिलता है, इसको ऊपर खींचना है और फिर आपकी गाड़ी रिवर्स में लग जाएगी। और जैसे सीट का आप पीछे देखोगे तो यहाँ पर आप चेक कर सकते हो पूरी सीटिंग कैपेसिटी। बाकी दोस्तों ऐसा कुछ है गाड़ी का पूरा इंटीरियर। यहाँ पर आपको ऐसे कुछ गाड़ी की पूरी सीटिंग कैपेसिटी देखने को मिलती है। और यहाँ पर तो बंदे आराम से चले जाएंगे, आराम से बच्चे बैठ जाएंगे, लेकिन दिक्कत कहाँ पर आएगी अंदर जाने के लिए दूसरे बच्चों के। तो यहाँ पर अलग से व्यवस्था की गई है गाड़ी के अंदर जाने के लिए, जैसा कि थार में आता है। और ये ऑटोमेटिक ऊपर उठ जाएगी, तो आराम से आप गाड़ी के अंदर जा सकते हो, वापस निकल सकते हो। और जैसे आप गाड़ी के अंदर बैठे हो और बाहर निकलना है तो यहाँ पर ये लीवर दिया हुआ है, इसको आप ऊपर करोगे तो इस सीट इस प्रकार से ये ऊपर उठ जाएगी और आराम से आप बाहर आ सकते हो। बाकी हर एक सीट के नीचे यहाँ पर आपको बैग वगैरह कुछ भी सामान रखने के लिए स्पेस दिया हुआ है। और अच्छी खासी यहाँ पर ये मैट देखने को मिलते हैं। यहाँ पर आपको हर एक सीट पर सीट बेल्ट देखने को मिलती है, फायर एक्सटिंग्विशर मिलता है। और यहाँ पर आपको ये स्लाइडिंग विंडो मिल जाते हैं दोनों तरफ से। और यहाँ दिया हुआ है हेल्प के लिए स्विच। एक बार मैं आपको बैठकर दिखा देता हूँ, ये देखो कितना स्पेस है भाई। और हेडरूम की बात करें तो आप देख सकते हो कितना हेडरूम है। बैठने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन थोड़े खड़े होने में आपको दिक्कत आएगी, खड़े नहीं हो सकते हो लेकिन आराम से बैठ सकते हो। बाकी दोस्तों गर्मी कितनी पड़ रही है आप देख सकते हो, मेरी कंडीशन इतनी गर्मी है, फिर भी आपके लिए video लेकर आते हैं। तो प्लीज़ video को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि बहुत मेहनत करते हैं आपके लिए video लाने के लिए। और यहाँ पर आपको सीट के पीछे ये ग्रैब हैंडल देखने को मिलते हैं हर प्रकार से। और यहाँ दिया हुआ है एक और हैमर। तो दोस्तों ये था आज का video Tata Winger school van का। कैसा लगा आपको कमेंट करके जरूर बताना। और कीमत की बात करें तो दोस्तों इसकी शुरुआती कीमत है करीब चौदह लाख पचास हज़ार, साढ़े चौदह लाख इसकी एक शोरूम कीमत होने वाली है। और यह ऑन रोड कीमत अलग अलग स्टेट में थोड़ी बहुत ऊपर नीचे होती है। तो कीमत की परफेक्ट जानकारी के लिए अपने नज़दीकी डीलरशिप पर चेक करें और नीचे दिए गए टोल फ्री नंबर पर भी कॉल करके पूछ सकते हो। बाकी दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि video आपको पसंद आया होगा। आया हो तो please like जरूर से कर देना। और दोस्तों अगर चैनल पर पहली बार पधारे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में लगे घंटे को प्रेस करें ताकि आपको हर नई video की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और ये आपके लिए बिल्कुल फ्री है, तो ज़रूर से कर देना। और दोस्तों मैं मिलता हूं आपसे किसी नई video में किसी नई गाड़ी के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद जय Bharat। Thank you so much for the watching the video.